लूडविग फ़न बेठोफ़न जर्मनी का बहुत बड़ा संगीतकार था। एक तो बहरा था, ऊपर से संगीतकार और महान संगीतकार। जो संगीत बना रहा है वो खुद नहीं सुन सकता, कैसे पता करे कि वो अच्छा है या बुरा। लेकिन इसके बावजूद महिमा देखिए कि जो कुछ भी बना रहा है वो महान संगीत है, इसलिए लोगों को और विचित्र लगता। जो गुण नहीं है तुम उसी गुण के बादशाह हो, कैसा असंभव सा जीवन है ये। और इस असंभव से जीवन में बेठोफन एक औरत से प्रेम करता था। बेठोफन को मरे हुए 200 साल होने जा रहे, लेकिन आज तक किसी को नहीं पता कि वो किस औरत से प्रेम करता था। प्रेम करता था ये बात पता चल गई, लेकिन किससे प्रेम करता था ये नहीं पता चला। दुनिया को प्रेम में दिलचस्पी नहीं होती, प्रेमी में बहुत दिलचस्पी होती है, क्योंकि प्रेम तो हर कोई करता है, मैं भी करता हूँ, तुम भी करते हो, वो भी करते हैं, लेकिन किससे करते हैं यही जानने में तो हमारा जासूस टाइप का मन लगा रहता है, क्योंकि कहानी उसी से बनती है। प्रेम कहानियाँ प्रेम से नहीं, प्रेमियों से बनती हैं। लैला प्रेम करती है, करती होगी, इतनी बड़ी हो गई है, प्रेम तो हुआ ही होगा, लेकिन किससे करती है? मजनू से करती है। मजनू से? वही मजनू जो सड़क पे कुत्तों को चूमता है और पागल की तरह आवारा घूमता है, वही मजनू। हाँ, वही मजनू। बस यहीं से कहानी शुरू हुई। जैसे ही प्रेमी की पहचान हुई, कहानी शुरू हो गई। लैला के बाप को पता चला कि वो वाला मजनू, उसने अड़ंगा डाल दिया। प्रेम में अड़ंगे का आगमन यानी आख्यान का आरंभ। अड़ंगा ही परम आख्यान है। लेकिन बेठोफन का क्या करें, उसकी तो प्रेमिका का नाम ही नहीं पता, इसलिए उसकी एक निश्चित प्रेम कहानी नहीं है, उसकी बीसियों अनिश्चित प्रेम कहानियां हैं। जब आख्यान अनुपस्थित हो तो अंदाज़ा ही अंदाज़ा होता है, अंदाज़ा भी आख्यान बन जाता है। खैर, एक मिनट के लिए बेठोफन को भूल जाओ और ये फर्ज करो कि दस लोगों ने तुमसे प्रणय निवेदन किया, तो तुम क्या सोचोगे? सीधे तौर पे तो यही सोचोगे कि इतने लोग मुझसे प्रेम करते हैं, मैं कितना खुशनसीब हूँ। पर क्या सच में वे सारे के सारे दस के दस तुमसे प्रेम करते हैं? कैसे जानोगे कि वे सब के सब या उनमें से कोई एक तुमसे प्रेम करता ही करता है?
प्रणय निवेदन एक तथ्य है, एक क्रिया है, एक अभिव्यक्ति है, और प्रेम न तो तथ्य है, न ही क्रिया है और न ही अभिव्यक्ति है। प्रेम तो एक अनुभूति है। तुम तथ्य के सहारे अनुभूति को कैसे जानोगे? कभी नहीं जान सकते। तुम ये कभी नहीं जान सकते कि कोई तुमसे प्रेम करता भी है या नहीं करता। वो कहेगा कि हाँ, मैं तुमसे प्रेम करता हूँ। तब यह तुम्हारे दिल पे है कि उसकी बात मानो या न मानो, उसकी बात पे यकीन करो या न करो। चलो इसे एक दूसरे एंगल से देखते हैं। तुम खुद असल में किससे प्रेम करते हो? ये बात सिर्फ तुम जानते हो, कोई और नहीं जान सकता। जानने का कोई उपाय भी नहीं है। जब तक तुम खुद नहीं बताओगे कोई कैसे जानेगा कोई तुमसे प्रेम करता है या नहीं, ये तुम नहीं जान सकते। सिर्फ इतना जान सकते हो कि तुम खुद किससे प्रेम करते हो। तुम्हारे भाव, तुम्हारी मुद्रा, तुम्हारी बातें, तुम्हारी हरकतें, इन सब में एक अंदाज़ा हो सकता है कि शायद तुम प्रेम करते हो, लेकिन वह भी सिर्फ अंदाज़ा होगा। असलियत ही हो ये कोई ज़रूरी नहीं। मनुष्य जन्मजात अभिनेता होता है और मामला प्रेम का हो तो वो दिल लगाकर अभिनय करता है। हो सकता है कि भीतर प्रेम नाम की चीज़ भी ना हो, लेकिन प्रेम का अभिनय ऐसा शानदार करे कि ये भरोसा हो जाए कि इससे अधिक प्रेम तो कोई कर ही नहीं सकता। अपने प्रेम के बारे में हम खुद बताते हैं, अपने प्रेमी को बताते हैं, और जब ज़रूरत पड़ती है तब पूरी दुनिया को बताते हैं। इसीलिए प्रेम इस संसार का सबसे बड़ा रहस्य है। जो बात सिर्फ तुम जानते हो, तुम्हारे अलावा कोई नहीं जानता, वही तो रहस्य होता है। दुनिया के सबसे बड़े रहस्य किसी पिरामिड, किसी गुफा या किसी ज़मीन के नीचे नहीं छिपे होते, बल्कि इंसान के दिल में दफन रहते हैं। गुफाओं और पिरामिडों को खोद के एक दिन जाना जा सकता है कि इनके पीछे क्या था, लेकिन इंसान के दिल को कैसे खोदेंगे और कोई दूसरा मेरे दिल को कैसे खोद सकता है? और अगर वो प्रेमी इस संसार से विदा हो चुका हो, तब तो यह काम नामुमकिन है। इसीलिए प्रेम सबसे बड़ा रहस्य है। लोग कहते हैं कि प्रेम छिपाए नहीं छिपता, ये भी सच है। वो तुम्हारे पूरे अस्तित्व से छलकता है, लेकिन वो सारा प्रेम किसके प्रति है ये सिर्फ तुम ही जान सकते हो। और यही बेठोफन की कहानी है।
बेठोफन जर्मनी का बहुत बड़ा संगीतकार था और वो प्रेम करता था। सबसे पहले तो लोगों को इसी बात पे हैरानी हुई कि बेठोफन प्रेम भी करता था। जब बेठोफन मरा तो उसके टेबल की दराज में से एक प्रेम पत्र मिला, जो उसने किसी औरत को लिखा था लेकिन भेजा नहीं था। उस पत्र को पढ़ते ही पता चल गया कि यह पहला पत्र नहीं है, इससे पहले भी कई पत्र लिखे जा चुके होंगे और वह औरत जवाबी प्रेम पत्र भेजती रही होगी, इसलिए तो बीथोवन प्रेम में पागल है। दीवानों जैसे जज्बात के साथ उसने यह खत लिखा, देखो बेठोफन प्रेम में पागल हुआ जा रहा है, इसका अर्थ है कि वो औरत भी बेठोफन से प्यार करती थी। ये दूसरी हैरानी है। पहली हैरानी ये थी कि बेठोफन प्रेम करता था और दूसरी हैरानी ये कि अरे सच में कोई बेठोफन से प्रेम करती थी। जितनी औरतों ने बेठोफन को रिजेक्ट किया था वे तो और हैरान रह गईं कि अरे ये इतना बड़ा प्रेमी था, हम तो इसे बदसूरत और पागल समझते थे, ये तो प्रेमी निकला, वो भी पागल प्रेमी। वे ज़रूर अपनी आत्मा को कोस रही होंगी क्योंकि प्रेमियों से ज़्यादा डिमांड तो पागल प्रेमियों की रही है। वो वो व्यक्ति मेरे प्रेम में पागल है, जैसे ये एहसास मन में आता है चेहरा एकदम खुशी से दमक जाता है। ऐसे तो हम पागलों से डरते हैं, लेकिन कोई हमारे प्रेम में पागल हो तो हम खुश होते हैं। तो बेठोफन प्रेम में पागल था और एक औरत भी उसके प्रेम में पागल थी। ये बातें जान के उस ज़माने के लोगों को धक्का लगा। बेठोफन का जीवन, उसका स्वभाव, उसका काम, उसका क्रोध, उसका बहरापन, उसकी बीमारी, उसका चिड़चिड़ापन, उसका सटका हुआ दिमाग, ये सारी कहानियां तो लोगों को पता थी, इसीलिए तो लोगों को धक्का लगा कि बेठोफन प्रेम करता था। पागल था वो, बचपन से बीमार रहता था। संगीत का माहौल घर में था, दादाजी संगीतकार थे, पिता को संगीत का शौक था और मोत्सार्ट का नाम उस समय पूरे यूरोप में धूम मचा रहा था। मोत्सार्ट को जो कीर्ति मिली वो छोटी उम्र से ही मिलनी शुरू हो गई थी। छः सात साल की उम्र से ही उसका ऐसा नाम हो गया कि लोग उसको देखने पहुंचते थे। तो बेठोफन जब छः सात साल का हुआ तो एक दिन उसने कोई साज बजा दिया। उसके पिता को लगा, अरे ये बालक तो उतना ही तेजस्वी है जितना मोत्सार्ट, उतना ही प्रतिभावान है जितना मोत्सार्ट। इसको लेके मैं टूर पे निकल जाऊं तो ये मेरे परिवार के कष्ट हर लेगा, सारी समस्या ही दूर हो जाएगी। तो यह उस बालक के मन पे आया हुआ पहला दबाव था, बचपन से ही मोत्सार्ट बनने का दबाव। बच्चे को नींद आ रही है लेकिन पिता ने कसम खा ली है कि इसको मोत्सार्ट बना के दम लूंगा। संगीत सिखाया जा रहा है, सिखाया जा रहा है।
बच्चे के हाथ पियानो तक नहीं पहुंच रहे हैं तो स्टूल पे खड़ा करके बजवाए जा रहा है, बजवाए जा रहा है। वो रोता रहता था, आवाज़ निकाल निकाल के रोता रहता था। इधर साज की आवाज़ आ रही है, उधर रोने की आवाज़ आ रही है। बेठोफन डर गया, संगीत से ही डर गया, चिड़चिड़ा होने लगा। उसको संगीत सीखना था, सच बात है, उसको संगीत सीखना था, बड़ा मन था उसका, लेकिन बारिश की तरह, झरने की तरह, उन्मादी हवा की तरह संगीत ऐसे सीखना था जैसे पेड़ों में फूल लगते हैं और पता भी नहीं चलता, जैसे छत पे बैठे बैठे रात गुजर जाती है, सुबह हो जाती है और पता भी नहीं चलता। उम्र बढ़ती गई, संगीत के काम संभालने लगा, घर वालों की मदद करने लगा, पढ़ाई भी छूट गई। बेठोफन को ठीक से गिनती नहीं आती थी, पहाड़े तो समझ में भी नहीं आते थे। कोई पूछे सोलह पंजे कितना, तो वह सोलह को पांच बार लिखता, फिर उन्हें जोड़ के जवाब देता था। उसके मन ने एक वैकल्पिक व्यवस्था बना ली थी। महान दिमाग ऐसे ही होते हैं, कोई चीज़ सीधे रास्ते नहीं आ पा रही तो उसे पाने के लिए मन ही मन एक वैकल्पिक व्यवस्था बना लेते हैं। बेठोफन का दिमाग ऐसा ही था। संगीत रचना करने में भी इसी वैकल्पिक व्यवस्था का प्रयोग करने लगा। मजबूरी भी थी, क्योंकि सामने मोत्सार्ट था, Haydn था, अपने ज़माने के दो सबसे बड़े नाम थे। तो ऐसा क्या करूं कि इनसे अलग हो जाऊं, विकल्प क्या है? यही महानता की शुरुआत है, विकल्प की खोज, दूसरे रास्ते की खोज। किसी और के रास्ते पे चल के आप महान नहीं बन सकते, दूसरा रास्ता खोजना होगा। और नियति देखिए कि 26 की उम्र में बहरापन आने लगा, तब तो बेठोफन के सामने दूसरा रास्ता खोजने की मजबूरी और विकराल हो गई। बीमार रहता था, ये नहीं तो वो बीमारी, ये नहीं तो वो रोग हो जाए। शायद ही कोई दिन ऐसा रहा हो जब पूरी तरह स्वस्थ रहा हो। तन से भी बीमार, मन से भी बीमार, न कपड़े की फिक्र न सूरत की चिंता, बिना टोपी लगाए गलियों में भटकता था। और उस ज़माने में यह सब बहुत बुरा माना जाता था। नंगे सिर चलना असभ्यता की निशानी थी, और ऊपर से बेठोफन तो चलते हुए खुद से बतियाते भी रहता था। उसका एक भतीजा था, उसका काम था बेठोफन के साथ साथ चलना, जहाँ भी जाए उसके साथ जाना, ताकि उसे सही सलामत घर तक वापस ला सके। वो भतीजा बहुत दिनों तक ये काम करता रहा, लेकिन एक दिन उसने बेठोफन के साथ जाने से इनकार कर दिया। बोला, ये तो पागलों की तरह घूमता रहता है, छः छः घंटे तक एक ही पेड़ को घूरता रहता है, चार चार घंटे तक पानी उछालता रहता है। सड़क पे चलता है तो बच्चे इसका मजाक उड़ाते हैं, इसके बारे में भद्दी भद्दी बातें कहते हैं। इसको तो सुनाई नहीं पड़ता, लेकिन मुझे बहुत फर्क पड़ता है। इसके कारण मेरा भी मजाक उड़ता है, मुझे बहुत शर्म आती है। मैं इसके साथ नहीं जाऊंगा, और अगर गया तो पागल हो जाऊँगा। लेकिन बेठोफन पागल नहीं था, कलाकार था। कविता और संगीत में डूबा रहता था। कोई पूछे कि जब कान से सुनाई ही नहीं पड़ता था तो किस संगीत में डूबा रहता था? तो कहना कि वही तो असली संगीत है जो कान से सुनाई न पड़े, फिर भी अंदर बज उठे, बजता रहे अंदर ही अंदर। कान से तुम आवाज़ सुनते हो, संगीत तो तुम्हारे अंदर पैदा होता है। आंख से तुम शब्द पढ़ते हो, अर्थ तो तुम्हारे अंदर पैदा होता है। होठों से बस तुम चूमते हो, प्यार तो तुम्हारे अंदर पैदा होता है। अगर अंदर को माइनस कर दो तो बाहर का कोई मतलब नहीं है। कान से तुम आवाज़ सुनते हो, लेकिन अंदर माइनस है तो कोई संगीत नहीं पैदा होगा, सिर्फ शोर होगा। आंख से शब्द पढ़ते हो, अंदर को माइनस कर दो तो कोई अर्थ नहीं बनेगा। होठों से चाहे जितना चूम लो, पूरी छूट है, लेकिन अंदर माइनस कर दो, कोई प्यार नहीं बनेगा। ये सारी चीज़ें महज क्रियाएं बन के रह जाएंगी, अनुभूति कुछ भी नहीं बनेगी। तो बेठोफन बिना आवाज़ के संगीत सुनता था, अनाहत संगीत। अनाहत क्या होता है? आवाज़ दो तरीके की होती है, एक आहत ध्वनि, जब दो चीज़ें आपस में टकराती हैं तो आहत ध्वनि होती है। ये सारा संसार आहत ध्वनियों से बना हुआ है। तुम ताली बजाओ या साज, दो चीज़ें आपस में टकराती हैं तभी आवाज़ निकलती है और वो आहत ध्वनि है। लेकिन जो आवाज़ दो से नहीं एक से पैदा हो, वो वही अनाहत है। बिना किसी टकराव के पैदा हुई ध्वनि, वह हमें कान से नहीं सुनाई पड़ती, हृदय में महसूस होती है और बड़े प्रयासों के बाद महसूस होती है। बेठोफन उसी अनाहत ध्वनि को महसूस करता था और उसी ध्वनि को लिखता था। हाँ, बेठोफन संगीत लिखता था, चाहे मोत्सार्ट हो, Haydn हो, बेठोफन हो, Schubert हो, Chopin हो, ये सब संगीत लिखते थे, नोटेशंस बनाते थे। नोटेशंस की अपनी एक लिपि होती है, एक भाषा होती है, उसमें संगीत लिखते थे, उसे पढ़ के कोई और बजाता था। ये सारे लोग साजिंदा नहीं थे, संगीतकार थे। आज तो साजिंदा और संगीतकार एक ही हो गया है, लेकिन वो एक अलग ज़माना था जब संगीत लिखा जाता था। बहरे होने के बाद भी बेठोफन ने इतना महान संगीत रचा क्योंकि संगीत की लिपि पे उसका नियंत्रण था और अनाहत ध्वनि के साथ उसका संवाद था, अनाहत का स्वीकार था, अनाहत की अनुभूति थी। इसीलिए बेठोफन जोर दे के कहता था कि संगीत फिलॉसफी से भी ऊंची चीज़ है।
हमारे दो जीवन होते हैं, एक आध्यात्मिक जीवन जो हम अंदर से जी रहे हैं, दूसरा ऐन्द्रिक जीवन जो हम अपनी इंद्रियों के सहारे, अपने शरीर के सहारे जी रहे हैं, और संगीत इन दोनों को जोड़ने वाला पुल है। वो कहता था, मैं नाम कमाने के लिए संगीत नहीं लिखता, महान बनने के लिए भी संगीत नहीं लिखता, बस जो मेरे दिल में चलता है उसे बाहर रख देना चाहता हूँ, ताकि पूरी दुनिया सुन सके कि मेरे दिल में क्या चलता है। मैं उसे अपने कानों से नहीं सुन सकता, लेकिन दुनिया तो सुन सकती है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमारे संसार से बाहर कहीं दूर ज्ञान का एक चरम संसार है और संगीत वहाँ तक पहुँचने का अमूर्त प्रवेश द्वार है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि संगीत इंसान को समझता है, लेकिन इंसान संगीत को नहीं समझता। ये बेठोफन था। अब ऐसे आदमी को दुनिया पागल नहीं बोलेगी तो और क्या बोलेगी? बिना भगवान का नाम लिए, बिना भक्ति का नाम लिए, बिना धर्म का नाम लिए, जो आदमी दूसरी दुनिया की बात करता हो, तुम्हारी इस दुनिया के नियम कायदे न मानता हो, उसे दुनिया पागल ही कहेगी। लेकिन बेठोफन को पता था कि वो पागल नहीं है, वो महान है। लोग नहीं मानते थे, इसलिए वो चिढ़ता था, चिड़चिड़ाता था, क्रोध करता था, उन्मादी था। उसके संगीत में उन्माद था, पैशन था। वो कहता था कि बिना पैशन का संगीत पाप होता है, बिना पैशन का जीवन पाप होता है। लोग आते हैं, अपना पाप काटते हैं, फिर मर जाते हैं। वो ये सारी बातें चीख चीख के कहता था और लोग बुरा मानते थे, उससे उसका काम छीन लेते थे, उसको आर्थिक तंगी में डाल देते थे। एक बार उसके शहर के शहजादे ने उसे पकड़ लिया और स्लेट पे लिख के बोला कि फ्रांस के राजा का सेनापति मेरे घर में मेहमान बन के आने वाला है, वो तुम्हारा बहुत बड़ा प्रशंसक है, तुम्हारे नाम से ही अभिभूत रहता है। उसकी हार्दिक इच्छा है कि जब वो आए तुम उसके लिए संगीत बजाओ, वो तुमको लाइव सुनना चाहता है। बेठोफन ने मना कर दिया कि वह राजा हमारे देश का दुश्मन है, निरपराध लोगों की हत्या करवाता है, आम लोगों के दिल में आतंक पैदा करता है, वो बहुत क्रूर राजा है, मैं उसके लिए अपना संगीत नहीं बजा सकता। शहजादे को बहुत बुरा लगा। उसने दल बल के साथ बेठोफन को उठवा लिया और अपने महल में रख दिया। लगातार निगरानी। जब मेहमान राजा आएगा तो उसके सामने इसे पेश करूंगा। मेहमान के सामने झक मार के संगीत बजाएगा। सभ्यता का इतना तकाजा तो बनता है।
तो जब मेहमान आया तो बेठोफन अपने कमरे से गायब। उसकी ढूंढ मच गई, कैसे निकला, कहाँ से निकला, कब निकला, किसी को नहीं पता चला। बस कमरे में कुर्सी के ऊपर दो लाइन का एक खत रखा हुआ था, उसमें लिखा था, शहजादे, किस्मत की बात है कि तुम राजा के घर पैदा हुए, इसलिए शहजादे बन गए, लेकिन मैं किस्मत से नहीं, बहुत मेहनत से बेठोफन बना हूँ। इतिहास की नदी बहती रहेगी, तुम्हारे जैसे सैकड़ों, हजारों, लाखों शहजादे आएंगे और चले जाएंगे, लेकिन याद रखना, बेठोफन सिर्फ एक था, एक है और एक रहेगा। ये पढ़ के शहजादा अंदर तक कांप गया। नौकर ने बताया कि वो दूर नहीं गया है, गली में बैठ के पत्थर देख रहा है। लेकिन किस्मत वाले शहजादे की हिम्मत नहीं हुई कि मेहनत वाले बेठोफन को फिर से तंग करे। किस्मत और मेहनत की ये लड़ाई हमेशा से चलती आई है। होना तो ये चाहिए था कि मेहनत को जीतना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं। एक किस्मत वाला हमेशा कई मेहनत वालों का हक मारता है। बेठोफन बदकिस्मत था, बेतहाशा बदकिस्मत, लेकिन मेहनती था, बेतहाशा मेहनती। तभी तो कान नहीं थे लेकिन अनाहत सुनता था और आहत रचता था। एक अच्छा संगीतकार, एक अच्छा लेखक, एक अच्छा कलाकार, एक अच्छा कवि, ये सब क्या करते हैं? अनाहत ध्वनियों को आहत ध्वनियों में अनुवाद करने की कोशिश करते हैं। और ऐसा उन्मादी जीवन जीने के बाद भी बेठोफन प्रेम करता था। और एक थी औरत थी जो बेठोफन से प्रेम भी करती थी। कौन थी वो? लोगों ने कोशिशें शुरू की तो पता चला कोई एक नहीं, दो तीन थी। सब बेठोफन से प्रेम करती थी। बीसियों थी जिन्होंने उसे रिजेक्ट कर दिया था, उसके पागलपन को सहन नहीं कर पाती थी, लेकिन फिर भी दो तीन थी जो उससे प्रेम करती थी। इन तीनों में से आखिर वो कौन थी जिसके लिए बेठोफन ने वो खत लिखा था? उस खत में किसी का नाम नहीं था, कोई संकेत नहीं था, बस एक संबोधन था, माय इमोर्टल बिलवेड, मेरी अमर प्रेयसी। ऐसा आवेग, प्रतीक्षा और तड़प से भरा हुआ प्रेम पत्र मैंने शायद ही कोई पढ़ा होगा, जैसा बीथोवन ने मरने से पहले अपनी अमर प्रेयसी को लिखा था। लेकिन वो कौन थी, ये गुत्थी नहीं सुलझी। उसके जीवन में जितनी महिलाएं थीं सबकी कहानी खंगाली गई। एक थी एंटोनियो ब्रेंतानो, उसके पास से बेठोफन के पंद्रह खत मिले, और दूसरी थी जोसेफिन ब्रूंसविक, उसके पास से बेठोफन के चौबीस खत मिले। लेकिन किसी में भी इमोर्टल बिलवेड जैसा कोई संबोधन नहीं था।
प्यार की जैसी बेचैनी, जैसा जुनून उस खत में था, वैसा किसी खत में नहीं मिला। नहीं उसके जैसे संदर्भ किसी और खत में थे। वो कोई और ही थी, कोई ऐसी थी जो मिली नहीं तो बेठोफन ने ताउम्र शादी भी नहीं की। अब एक नया पहलू, उन्नीस सौ चौरानबे का बरस आ गया। हॉलीवुड में उस साल एक फ़िल्म आई थी, इम्मोर्टल बीलवेड। उसमें एक अलग ही तरह की कहानी थी। उस कहानी के अनुसार बेठोफन जिस लड़की से प्रेम करता था उसका नाम था योहाना। वो उसके लिए दीवाना था, लेकिन उससे शादी नहीं कर पाया। आंधी तूफ़ान में फंस गया और तय समय पे पहुँच भी नहीं पाया तो मजबूरी में योहाना ने बेठोफन के भाई कैस्पर से शादी कर ली। फ़िल्म तो साधारण सी है, लेकिन बॉक्स ऑफ़िस पर इसने कमाई की थी। अब पता नहीं इस फ़िल्म की कहानी का आधार क्या है। विद्वानों ने इस कहानी को खारिज कर दिया, कहा कपोल कल्पित है। लेकिन उसके बाद भी ये फ़िल्म देखनी चाहिए, क्योंकि इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि बेठोफन संगीत के लिए कितने जुनूनी थे, कितने उन्मादी थे। बीसियों कहानियाँ हैं, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ, लेकिन इम्मोर्टल बीलवेड शीर्षक से अगर उस ख़त को पढ़ा जाए तो मालूम पड़ता है कि वह ख़त बेहद उदासी में लिखा गया था और बेठोफन ने उसे पोस्ट करने की बजाय अपनी दराज में छोड़ दिया था। शायद वो चाहते थे कि उनका प्रेम सब लोग जाने, लेकिन उनकी प्रेमिका का नाम कोई न जाने। वो दिल ही दिल में ऐसा संगीत सुनते थे जिसे कोई दूसरा नहीं सुन सकता। वो दिल ही दिल में एक ऐसी औरत से प्रेम करते थे जिसे कोई दूसरा नहीं देख सकता। यही तो रहस्य है, प्रेम का रहस्य। हमारे दिल में दफन रहता है। दिल से बड़ा चैम्बर ऑफ सीक्रेट कोई नहीं है, दिल से बड़ा कब्रिस्तान कोई नहीं है। कई बार हमारी ज़िंदगी एक ऐसा पत्र होती है जिस पे पाने वाले का पता नहीं लिखा होता। इसीलिए हम ताउम्र इस दरवाजे से उस दरवाजे तक भटकते रहते हैं, कभी सही ठिकाने तक नहीं पहुँच पाते। तो क्या बेठोफन की ज़िंदगी उस पत्र जैसी थी? क्या आपके दिल में भी एक इम्मोर्टल बीलवेड है जिसके बारे में आपके अलावा कोई नहीं जानता और उसका रहस्य आपके साथ ही जाएगा? जब बेठोफन की कहानी के बारे में सोचते हैं तो ऐसे कई ख्याल अपने आप मन के भीतर आने लगते हैं।